google ने इंट्रोड्यूस किया अपना theft protection सिस्टम अभी किस तरह से वर्क करता है गाइज आज के इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं, जिसमें होगा क्या गाइज आपको दो ऑप्शंस देखने को मिल रहे हैं। सबसे पहले कि एक theft detection लॉक है, उसी के साथ ऑफलाइन डिवाइस लॉक है। अब ये दोनों ऑप्शन आप लोग कैसे इनेबल कर सकते हो अपने किसी भी Android डिवाइस में या Xiaomi डिवाइस में, आगे बात करेंगे, बट उससे पहले ये फीचर्स वर्क कैसे करते हैं उसके बारे में बात कर लेते हैं, क्योंकि ये हाल ही में ही मतलब सितंबर अपडेट में ये फीचर्स देखने को मिले हैं, जिसमें आपको देखने को मिलता है सबसे पहले theft detection लॉक। अभी किस तरह से वर्क करता है गाइस कि आप जैसे इसको इनेबल करते हो, जैसे कि मैं यहाँ पे इसको ऑन करता हूँ, यहाँ पे आपको सारी समरी देखने को मिलती है किस तरह से वर्क करता है। जब भी आपका फ़ोन चोरी होगा ये इसे ऑटोमेटिकली लॉक कर देगा और कोई भी आपका पर्सनल डाटा एक्सेस नहीं कर पाएगा। उसके बाद इसमें आपको स्पेशल डिवाइस मोशन यूज़ किया जाएगा, मोशन सेंसर यूज़ किए जाएंगे, या फिर वाईफाई से ऑटोमेटिकली डिटेक्ट कर जाता है तो ये ऑटोमेटिकली इसको लॉक कर देगा। ये चीज़ उन्होंने बताई है कि आपका डिवाइस इसमें एक्टिव होना चाहिए। बट आपको यहाँ पे ऑफलाइन मेथड भी देखने को मिलता है, जिसमें क्या है कि अगर आपका डिवाइस चोरी हो जाता है तो थोड़े देर बाद ये ऑटोमेटिकली लॉक कर जाएगा। अगर ये लॉक हो गया उसके बाद कोई भी आपकी लोकेशन ट्रैकिंग को ऑफ नहीं कर पाएगा, और अगर आपका डाटा ऑफ भी है देन भी आप लोग इसकी लोकेशन ऑटोमेटिकली ट्रैक होती रहेगी कभी भी। तो यहाँ पे कुछ चीज़ें इन्होंने माइंड में रखने के लिए कही है कि इसमें आपका डिवाइस अनलॉक नहीं होना चाहिए और स्क्रीन लॉक होनी चाहिए ट्वाइस अ डे। ये चीज़ इन्होंने ध्यान रखने के लिए कही है। तो सिंपली आप जैसे ही इनेबल कर दोगे तो चोरी होने के बाद आप लोग फिर भी अपने डाटा को काफ़ी तक बचा पाओगे, कहीं भी कोई इशू आपको देखने को नहीं मिलेगा। उसी के साथ गाइस अगर हम लोग बात करें तो इसमें आपको और भी ऑप्शन मिल जाते हैं, जैसे find and erase data, but उसके अलावा इसमें ज़्यादा चीज़ें नहीं किए गए हैं। यहाँ पे और ऑप्शन फ्यूचर में ऐड होने वाले हैं, वो भी इन्होंने डिस्क्लोज नहीं किए गए हैं। उसी के साथ अगर आप इसे एक्सेस करना चाहते हो और आपके फ़ोन में ये ऑप्शन देखने को नहीं मिलता है तो उसके लिए आपने क्या करना है, google play सिस्टम अपडेट्स को अपडेट करना है, जो कि आपके सिक्योरिटी स्टेटस वाले सेक्शन में देखने को मिलेंगे। उसी के साथ फाइंड माई डिवाइस ऑन होना चाहिए, ये चीज़ मैंडेटरी है। उसी के साथ यहाँ पे आपको इसे ऑफ करना पड़ेगा या फिर with network in all area या विदाउट नेटवर्क, इन दोनों ऑप्शंस पे आप लोग सेट कर सकते हो। जिसमें आपको क्या देखने को मिलेगा क्या है कि आपके एरिया में जितने भी नेटवर्क है आप लोग सिंपली उनको एक्सेस कर पाओगे। अदरवाइज हाई ट्रैफिक का एरिया आपको देखने को मिलता है, बट यहाँ पे आपको विदाउट नेटवर्क का भी ऑप्शन देखने को मिलता है कि अगर आपका इन्होंने डाटा ऑफ कर दिया तो उनकी जो लास्ट लोकेशन है या जब भी वो ऑनलाइन आएंगे तो वो लोकेशन आपको यहाँ पे पिन देखने को मिलेगी, फिर चाहे वो ऑफलाइन ही क्यों ना हो जाए। तो ये चीज़ें आपको देखने को मिलती है, तो आप लोग अपनी प्रेफरेंस के हिसाब से इनेबल कर सकते हो, बट ये जो ऑप्शन है वो इनेबल होने चाहिए, देन ये प्रॉपरली वर्क करेंगे। अब गाइस बात कर लेते हैं कि ये ऑप्शन आपको देखने को आप मिलेंगे, क्योंकि यहाँ पे आपने क्या करना है, सबसे पहले जाना है सेटिंग में, स्क्रॉल डाउन करना है, google पे जाना है, यहाँ पे सिंपली टैप करना है, आपको गूगल सर्विसेज देखने को मिलेगी। उसके बाद आपने कुछ नहीं करना है, यहाँ पे आपको दो ऑप्शन देखने को मिल जाता है, रिकमेंडेड और ऑल सर्विसेज। रिकमेंडेड में आपको सितंबर 2024 देखने को मिलता है, उसके नीचे find my device, password, quick share ये देखने को मिलता है। उसी के साथ व्हाट्स न्यू में आपको सितंबर के अपडेट देखने को मिलते हैं। तो सितंबर में कौन कौन से अपडेट्स आए हैं यहाँ पे आपको देखने को मिलते हैं कि गूगल लेंस में आपको नया अपडेट देखने को मिला है, जहाँ पे नए फीचर्स हैं, स्कैन करने के आपको ऑप्शन देखने को मिल जाते हैं। गूगल फोटोज में आपको एआई एडिटिंग टूल्स देखने को मिल रहे हैं।
उसी के साथ यहाँ पे गूगल मैसेज में और ऑप्शंस देखने को मिलते हैं, यहाँ पे गूगल से ब्राउजिंग देखने को मिलती है। ये सारे ऑप्शंस यहाँ पे ऑफिशियली दिखाए गए हैं, जहाँ पे आप लोग सिंपली इन चीज़ों को एक्सेस कर पाओगे। ये सारे फीचर्स इस बार इस मंथ ही अपडेट किए गए हैं, जो कि आप लोग सिंपली ट्राई कर सकते हो। ये फीचर्स ऑफिशियली डिस्क्लोज किए गए हैं, बट उसके लिए आपको सिक्योरिटी स्टेटस मतलब गूगल प्ले सिस्टम अपडेट को अपडेट करना पड़ेगा। उसके बाद ऑल सर्विसेज में आप लोग जाते हो, यहाँ पे आपको बहुत सारी सर्विसेज देखने को मिल जाती है, जिसके लिए आपको पहले आपकी जीमेल ओपन करनी पड़ती थी, बट अब आपको यहाँ पे डायरेक्ट सर्विसेज वाले ऑप्शन में देखने को मिलेगा, जहाँ पे आपने सबसे पहले स्क्रॉल डाउन करना है और बिल्कुल एंड में चले जाना है। यहाँ पे आपको तीन ऑप्शन देखने को मिल जाएंगे, अननोन, ट्रैकर अलर्ट, उसी के साथ आपको देखने को मिल जाएगा फाइंड माई डिवाइस, उसी के साथ बीच में आपको देखने को मिलेगा theft protection, जिसको इनेबल करने के बाद आपका फ़ोन पूरी तरह से सिक्योर हो जाएगा। तो इस तरह से आप लोग सिंपली इसको इनेबल कर सकते हो। बाकी फ्यूचर में ऐसी और वीडियोस के लिए आप लोग चैनल को भी सब्सक्राइब कर सकते हो।